बाली का नाम लेते ही आपके दिमाग में जो सबसे पहले चीज आती है वो है बाली की खुबसूरती और सुन्दर लुभावने द्रिश्य बाली के सुन्दर पहाडिया, अनीको जडने, चावल के खेट और कई सारे मंदिर आपको तुरंती बाली बहुशने के लिए प्रेरित करते हैं लेकिन इससे पहले कि आप इस खुबसूरे जगे पर जाएं, आपको बाली के बारे में कुछ इंपॉर्टन चीज़ों को जान लेना बहुत जरूरी है ये जानकारी आपकी बाली यात्रा की योजना बनाने में आपकी मदद करेगी वर्ट खुंगों से सरित और कमल आपका हमारी ट्रावल चैनल को में स्वागत करते हैं हमने बाली ट्रावल गाइट को टू पार्ट में डिवाइट किया हैं पार्ट वन के इस वीजियो में हम आपको बाली के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और बाते बताएंगे पार्ट वीजियो में हम आपके साथ 10 दिन के एक ट्रावल आइटिनरी शेयर करेंगे जो आपको Bali के मेन अट्रैक्शन्स दस दिनों के अंदर कवर करने में मदद करेगी इस वीडियो को देखने के बाद हमारी इस चैनल पर Bali Part 2 वीडियो को देखना मत भूलेगा वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेज सब्सक्राइब बटन को प्रेट करें और उसके बगल में बने बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें इंस्टर्क्राइब पर भी हमें फॉलो करने के लिए धन्यवार चलिए अब शुरू करते हैं बाली ट्रावल गाइड पार्ट वन वीडियो बाली इंडोनेशिया का एक ध्वीब और प्रांथ है जिसकी मैकसिमम जनसंख्या हिंदू है बाली की राजधानी दिन पासार ध्वीब के दक्षिन भाग में स्थित है बाली के पस्चिव में जावा और पूरब में लंबॉक्स थित है प्रांथ में बाली के द्वीब के साथ साथ कोछ छोटी पडोसी द्वीब जैसे नूसा पेनीडा, नूसा लेंबॉन गन, नूसा केमिंगन भी शामिल है बाली के दो मुखे विशिट्थ मौसम है ड्राइ सीजन में से सप्टेंबर तक और वेट सीजन ऑक्टूबर से एप्रिल तक उचाई पर टटिये शेत्रों की तुलना में अधिक वर्षा से तापमान काफी ठंडा रहता है अब बात करते हैं बाली घुमने के बेस्ट टाइम की जून, जुलाई और अगस्त के महीने बाली जाने वाले परियाटकों के बीच में सबसे पसंदीदा महीने है आपने बाली जाने का मन तो बना लिया है लेकिन ये नहीं जानते की प्लानिंग कैसे और कहां से शुरू करें चिंता ना करें, हम यहां आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए उपस्तित हैं इससे पहले कि आप अपनी ट्रावल की प्लानिंग शुरू करें, आप कोई दो बातों का ख्याल रखना होगा नमबर एक, आप वास्तव में बाली में क्या देखना और अनुभव करना चाहते हैं और नमबर दो, आपके पास ट्रावल करने के लिए कितने दिन हैं इन दोनों बातों के आधार परें आप अपनी यात्रा की योजना बनाएं बाली में घूमने लाए कौन सी जगे कहा हैं इस चानकारी के लिए आए पहले बाली के भुगोल को समझ लेते हैं बाली एक जवाला मुखी परवत शंकला द्वारा पूर से पस्चिम में और उत्तर से दक्षिं तक गहरी नदी की घाटियों में विभाजित है इस द्वीप पर दो सक्रिय जवाला मुखी माउंट अगुंग और माउंट बतुर का प्राभुत्व है पूर्फ में हुए जवाला मुखे विसपोटकों के कारण यहां की भूमी बहुत उपजाओ हो रखी है नौर्थ बाली में आम तोर पर कम भीड रहती है इस छेत की प्रमुख विशेश्टाएं है लोवीना के शान समुतर में डॉल्फिन वाचिंग टोर्स, सुन्दर लैंड्सकेप्स, कई सारे मंदिर और कुछ ज़रने जिनमें से किट-किट वाटरफॉल सबसे ज़ादा पॉपुलर है साउथ बाली यहाँ आम तोर पर सबसे अधिक भीड होती है इस छेतर के प्रमुख विशेश्टाएं बाली के सबसे अधिक परियटंग के अनकूल बीचेज हैं जो कि सेमिन्या, कूता, लेजियान, जिंबारन और नुसा दुआ के शेहरों में स्थित हैं यह बीचेज, सर्फिंग और पाटी करने के लिए काफी लोग प्रिये हैं सबसे लोग प्रिये मंदिर, तनहान, लौट और उलुवातू, बाली के दक्षिंच छेतर में स्थित हैं इस्ट बाली में भी कम भीड रहती हैं और इस छेतर के प्रमुख विशेश ताएं हैं इसके पहाडी इलाके पवित्र माउंट अगुंग पूर्वी तट पर कई पहाडों से घिरा शितिच पर सबसे उचा दिखाई पड़ता है माउंट अगुंग की धलान पर पूरा बिसाकी मदर टेंपल स्थित है ये बाली का सबसे बड़ा और पवित्र मंदर है अन्या कर्शनों में से साइटमें घाठी के सुन्दर पारिदर्श और इस्ट पाली के बीचेश शामिल हैं ये बीचेश डाइविंग के लिए काफी पॉपुलर है वेस्ट पाली में भी कम भीड रहती हैं इस छेतर के प्रमुख विशेशताएं हैं हाइकिंग और बर्ड वाचिंग के लिए वेस्ट पाली नाशनल पार्क, सुन्दर जंगल और बीचेश उबुदार सेंट्रल बाली जिसे बैलीनीस कला और संस्कृती का सेंटर माना जाता है ये सबसे ज़्यादा भीड भाड़ वाली छेतर है सेंट्रल बाली में बाली के समृत संस्कृती का अनभव प्रात किया जा सकता है इस छेत्र के प्रमुख विशेश्टाएं हैं हर्याली भरे यहां के गाउं, चावल के लहराते खेत, ज़रने, नदिया, माउंट बतूर, मंदिर और बाली कलात्मकता इन सभी टूरिस प्लेसेज की डीटेल जानकारी हम आपको बाली पाट्टू वीडियो में देंगे, तब तक के लिए इस वीडियो को देखते रहें बाली में विपे ने छेतरों के बारे में जानने के बाद, अब चलते हैं नेक्स टेप पर, जो है नम बाली की होटेल बुकिंग लक्षरी विला से लेकर बजट होटेल और एरबी अनबी होम्स बाली में हर तरह के अवास उपलब्त हैं, आप अपने बजट के अनुसार इन में से किसी को भी चूज कर सकते हैं लोकेशन के हिसाब से साउथ एंड सेंट्रल बाली में रुकना जादा अच्छा रहेगा यदि आप एक बीच के पास जादा दिन बिताना चाहते हैं तो आप साउथ बाली में कूता, सेमिन्यांक, सनूर या नूसा दुआ में होटल बुक करवाएं दूसरी और यदि आप बाली के ग्रामेन इलाकों में हर याली का अनुभव करते हुए अधिक दिन बिताना चाहते हैं तो सेंट्रल बाली में उबुद में अपना होटल बुक करवाएं अगर आप चाहें तो अपनी ट्राविल डेज को डिवाइट करके दोनों छेत्रों में होटल बुक करवा सकते हैं यदि आप एक बैकपैकर हैं तो आपके पास कई विकल्प हैं आप हर एक छेतर में रुख कर कुछ समय बिता सकते हैं अब बात करते हैं टिकेट बुकिंग्स की क्योंकि बाली एक बहुत ही पॉपलर परियटन्स धल है इसलिए यहाँ पर होटेल्स बहुत ही जल्दी बुक हो जाते हैं एक बार आपने ट्रैवल डेट्स फाइनलाइस कर लिए और होटेल्स का चुनाव कर लिया आप तुरंधी होटेल बुकिंग्स करवाएं अच्छा होगा अगर आप दो महिने पहले ही बुकिंग्स करवा लें आपको कुछ अच्छे ओफर्स और डिस्काउंट्स में मिल सकते हैं बाली पहुचने के लिए प्रमुक अंतराष्ट्रिय शेहरों से उड़ाने नियमित रूप से बाली के दिन पासार हवाई अड़े के लिए उड़ान भरती हैं बाली तीज दिनों का वीजा अनरावल पॉलिसी फॉलो करता है एरपोर्ट से आप कैब या टैक्सी हायर करके अपनी होटेल पहुच सकते हैं जादर तर केसिस में आपनी जिस होटेल में अपनी बुकिंग करवा रखी है वह टैक्सी की विवस्था करा देगी होटल बुकिंग करवाने से पहले आप इस बात का कन्फरमिशन होटेल से जरूर ले ले बाली के अंदर घूमने के लिए आप चाहें तो टैक्सी बुक करवा सकते हैं या फिर खुदी बाइक या स्कूटर ड्राइब कर सकते हैं हमारे हिसाब से बाली में घुमने का सबसे अच्छा तरीका है बाइक है स्कूटर रेंट पर लेकर खुदी चलाना बाली में कई सारे टूर एजेंसीज हैं जो टूरिस्ट को स्कूटर्स बहुत है कम शुर्क पर रेंट में देती है खुदी बाइक चलाने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि आप जब जाहें जहाँ जाहें गाड़ी को रोक कर बाली की सुन्दरता का मज़ा उठा सकते हैं वहाँ चलाते समय अंतराश्ट्रे ड्राइविंग लाइसेंस क्यारी करना और हेलमिट पहनना दोनों ही बहुत सुरूरी है बाली के नजदी के द्वीप नुसा पैनीदा, नुसा लेंबॉन गन और नुसा केनिंग गन पहुचने के लिए बाली से डाइरेक क्रूज की सुविधा उपलब्थ है बाली में कई पॉपलर जगाओं को देखने के लिए एंट्री फीज के साथ वेलकल पार्किंग फीज भी देनी पड़ती है इसलिए जरूरी है कि आप अपने पास हर समय कुछ कैश जरूर रखें चलिए अब जानते हैं बाली के कल्चर और रिलिजन के बारे में कुछ बाते हैं अधिकांश मुस्लिम बहुत संख्यक इंडोनेशिया के विप्रीत बाली की लगबग 83.5 आबादी बाली हिंदु धर्म का पालन करती है अल्प संख्यक धर्मों में इसलाम, इसाई धर्म और बौध दर्म शामिल है बाली संस्कृती में धर्म का विशेश महत्व है यहां कई अनुष्ठान और परमपराईं देखी जाती हैं जो बैलीनीज लोगों का उनके देवी देवताओं में विश्वास को दिखाता है बाली पहुशते ही आप जिस एक चीज को बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते हैं वो है कनंग सारी जो आपको हर चके दिखाई देगा घरों, दुकानों के सामने, मंदिरों के सामने और मुर्थियों के ऊपर भी कनंग सारी हर सुबे देवी देवताओं को धर्यवात देने के लिए की जानी वाली भेट है कहा जाता है कि इससे धर्ती पर संतुलन और शान्ती बनी रहती है बाली के सटकों पर घूमते हुए इस बात का ध्यान रखें कि आप गलती से भी कनंग सारी पर अपने कदम ना रखें बाली संस्कृती, बाली हिंदू बहुत धर्म और बाली के रिती रिवाजों का मिश्रन है यह अपने नुरत्य नाटक कला और मूर्ती कला के लिए जाना जाता है परमपरागत रूप से लेडीज का कमर के उपर के अंगों को प्रदर्शित करना अनैतिक नहीं माना जाता लेकिन थाइस का दिखना अनैतिक माना जाता है मौडन बाली में इनृती रिवाजों को आम तोर पर सक्ती से नहीं देखा जाता लेकिन बाली के मंदिरों में जाने से पहले ट्यूरिस को अपने पैरों को अच्छे से ढखने की सला दी जाती है इसलिए यदि आप किसी भी मंदिर में जाने का प्लाइन बनाते हैं तो आपको एक सरौंग पहनना आवश्यक है आप या तो एक खरीद के रख सकते हैं और इसे उन सभी मंदिरों में ले जा सकते हैं जहां आप जाना चाहते हैं या एंट्री टेरिकेट दिखाने पर मंदिर से इसे उधार ले सकते हैं मंदिरों में एंट्री से पहले पुर्शों और महिलाओं दोनों को अपने पैरों को घुटने के नीचे सरॉंग के साथ कवर करना जरूरी है हाला कि अगर आप फूल पैंट्स पहने हैं तो सरॉंग की आवर्शक्ता नहीं होगी बालीनीज डांस और म्यूजिक में व्यक्त होती है जो कि बहुत ही वाइबरंट है ओबुद जिसे बाली का सांस्कृत एक केंदर माना जाता है वहाँ आप बालीनीज डांस और म्यूजिक को देख और सुन सकते हैं आप दिन पासार में जून और जुलाई में आयोजित वार्शिक बाली कला उच सब को भी देख सकते हैं बाली के कुछ रेस्टरांस में कल्च्रल डिनर शो होते हैं जहां आप बैलिनी स्टांस और म्यूजिक के साथ भोजन का आनन्द उठा सकते हैं बाली के पौराणिक कायन और न्रेति की रसम केकक को उलुबातु टेंपर एमपिटेटर जिंबरन में देखा जा सकता है बाली के अन्य थेटर्स में आयोजित होने वाले प्रोग्राम्स निमने लिखे थे बाली में बहुत सारे थीम्ट रेस्टरांस हैं जो सुन्दर लोकेशन्स पर स्थित हैं इन रेस्टरांस के लोकेशन्स और इंटिरियर्स आथ का मन मोह लेंगे अक्सर चावल के खेतों, पहाडों या नदियों के सामदें स्थित ये रेस्टरांस इंडोनेशिया इव्यंजिनों के साथ साथ दुनिया भर के भोजन प्रदान करते हैं बाली जाने वाली इंडियन्स के लिए अच्छी ख़बर है कि बाली में कई इंडियन रेस्टरांस जगे जगे पर फैले हुए हैं बाली की सबसे प्रमुक लोकल डिशिस निमनलिखित हैं अबाली की साथ से जगें आईए अब हम आपको बाली में आम तोर पर दिखने वाली नियमित दिखाते हैं बाली में हर जगे आपको समारो, अनुष्ठान और कनंग सारी दिखाई देने के साथ आपको जगे जगे बहुत सारे सुन्दर मंदिर भी दिखाई पड़ेंगे खुशी से भरे स्थानिय लोगों के मंदिर समारों के जलूस भी आपको अकसमाती नजर आ जाएंगे इनके अलावा महा भारत और आमायन से हिंदु देवताओं के विशाल मूर्थियों को सार्विजनिक स्थानों जैसे सडकों और यहां तक के व्यवसाइक बिल्डिंग्स के ओपर भी देखा जा सकता है चलिए बात करते हैं शॉपिंग की बाली शॉपिंग करने के लिए बहुत ही अच्छी जगे हैं यहां आपको लोकल हैंडी क्राफ्स और इंटरनाशनल ब्रैंड्स दोनों मिलेंगी यह दुकाने बाली के लगभर हर पॉपुलर अट्राक्शन के पास होती हैं हैंडी क्राफ्स से लेकर रंगीन, कपड़े, लकड़ी के बने स्कल्प्चर से लेकर घर की सजावट की सभी चीज़ें बाली में आपको सब कुछ मिलेगा बाली में खरीदारी के लिए दो इंपॉटन टिप्स हमेशा कैश लेकर चलें क्योंकि कई दुकानों पर कार्ट्स विकार्ड नहीं किया जाता कोई भी खरीदारी करने से पहले अपने देश के कस्टम्स और इंपोर्ट रेगुलेशन्स की जांच सरूर करें बाली में खरीदारी करने के लिए सबसे अच्छे स्थान निम्नली खित है अगर बात करें बाली नाइट लाइफ की तो बाली नाइट लाइफ कूता, सेमिन्यांक और लेजियान में सबसे जादा वाइबरेंट है यहां के बीचेस पर लाइफ डीजे और बैंट पर रात पर डांस और पाठी का महौल बना रहता है सेंट्रल बाली रीजिन मेंली उबुद में रात का महौल काफी रिलाक्स और शांती पूर रहता है इस वीजियो में हमने आपको बाली संस्कृति की जलक दी और साथ है में कुछ इंपॉर्टन जानकारी दी जो आपको बाली जाने से पहले जान लेना ज़रूरी है बाली ट्रेवल गाइड पार्ट टू वीजियो में हम आपको एक 10 दिन की ट्रेवल आइटिनेरी बताएंगे जो आपकी बाली हॉलिडे प्लानिंग में आपकी मदद करेगी 10 दिनों के अंदर हम आपको बाली के सबसे सुन्दर जगाओं पर लेके जाएंगे इसलिए पार्ट टू वीजियो को देखना मत भूलेगा इस वीजियो के लिए इतना ही आशा है कि आपको हमारा ये वीजियो उपयोगी लगा अगर आपको ये वीजियो अच्छा लगा तो चलदी से लाइक बटन पर क्लिक करिए हम एक अच्छा से कमेंट लिखे और अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ ये वीडियो शेर कीजिए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करिएगा हम जल्दी आप से हमारे अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमस्ते